हेलो बच्चों, आज हम करने जा रहे हैं class 6 का चैप्टर 14 that is water. तो बच्चों, अभी तक हम water के uses, water how, what is the source of water and water cycle के बारे में डिटेल में पढ़ चुके हैं। आज हम पढ़ने जा रहे हैं, हमने यह भी पढ़ लिया है कि क्लाउड्स कैसे बनते हैं, from activity third, and today we will start from the back to the oceans. तो पहले बच्चों हम पढ़ लेते हैं कि बुजो क्या कह रहा है। बुजो हैज़ नोटिस्ड, तो Boojho has noticed fog near the ground in winter mornings. तो बुजो को सर्दियों में अपने आसपास धुंध दिखाई दी। He wonders if this is also condensation of water vapour near the ground, what do you think. तो बुजो ने सही सोचा, जो हम धुंध देखते हैं जिसे हम फॉग कहते हैं, तो वह धुंध बिल्कुल ग्राउंड के पास होती है। तो उसमें क्या होता है कि water वेपर बहुत ही ज़्यादा कंडेंस हो जाते हैं, इस कारण हमें जो आर पार दिखना बंद हो जाता है। और यह water वेपर समर में भी अवेलेबल होते हैं, लेकिन समर में क्या होता है कि टेम्परेचर इतना लो नहीं होता, जिसके कारण ये कंडेंस नहीं हो पाते, इसलिए धुंध नहीं होती। तो ज़्यादातर हमें जनवरी और फरवरी में धुंध और या फिर फोग कहा जा सकता है, फोग देखने को मिलती है due to the low temperature. तो बच्चों आज हम शुरू करने जा रहे हैं back to the oceans. What happens to the water that rain and snow bring to different region of the earth. अब हमने यहाँ तक पढ़ लिया था कि पहले तो बादल कैसे बनते हैं। अब हमने पढ़ा, हमने पढ़ा था कि जो रेन है और स्नो है वह क्या करती है कि डिफरेंट रीजन्स में जो water है, जो रेन की फॉर्म में आता है या स्नो की फॉर्म में, उसका आगे क्या होता है। Almost all land surface are above the level of oceans. तो ओशियंस समुद्र की सतह से सभी जितना भी लैंड है वो बहुत ही ऊंचाई पर अवेलेबल है। Most of the water that falls on the land as rain and snow sooner or later goes back to the ocean. This happen in many ways. जो पानी रेन के द्वारा ग्राउंड पर गिरा है वो कहीं ना कहीं नदियों झरनों के द्वारा फिर से ओशियन में मिल जाता है। तो अगर आप सोचो कि ओशियन से सिर्फ इवेपोरेशन होती गई तो पानी क्या हो जाएगा, ओशियन भी सूख जाएँगे। लेकिन ओशियन कभी सूखते नहीं हैं, क्योंकि वहाँ से अगर इवेपोरेशन हो रही है तो सेम अमाउंट या उससे थोड़ा बहुत आगे पीछे अमाउंट ऑफ water दोबारा से ओशियंस में ऐड हो जाता है। तो यही कारण है कि समुंदर नहीं सूखते। Snow in the mountains melt into water. तो क्या होता है कि जो स्नो होती है, हिम पर्वत, तो वहाँ से मेल्ट होनी शुरू हो जाती है। This water flows down the mountain in the form of streams and rivers. तो मान लो कि ये कोई पर्वत है जो इस पर बहुत ज़्यादा बर्फ़ जमी हुई है और यहाँ से फिर ये धीरे धीरे पिघलनी शुरू हुई है और पिघलने से क्या हुआ कि यहाँ से आप देख सकते हैं कि रिवर्स और नदियाँ बननी शुरू हो गई और ये कहीं ना कहीं फिर से कहाँ मिल जाती हैं, ओशियन में। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि ओशियंस कहीं ना कहीं फिर से रिफ़िल होते हैं थ्रू रिवर्स एंड स्ट्रीम्स और रिवर्स और स्ट्रीम्स में पानी आता है रेन से और रेन से रेन कहाँ से आती है? Through water droplets from cloud और क्लाउड कहाँ से बनते हैं? फ्रॉम ओशियंस। तो इस तरह से ये साइकिल चलता है, जैसे कि ये सी water है, यहाँ से इवेपोरेशन हुई तो क्लाउड बने, क्लाउड से बारिश हुई, रेन हुई, रेन होने से रिवर्स में पानी गया, रिवर्स से फिर से कहाँ गया? सी में। तो इस तरह से ये जो साइकिल है चलता रहता है और इस तरह से पानी रिसाइकल होता है। तो अल्टीमेटली फॉल इनटू सी और an ocean, however water of some rivers flow into lakes. तो कुछ नदियों का पानी एक जगह एकत्रित भी हो जाता है और क्या बना लेता है? झीलें। तो आप देख सकते हैं जैसे बच्चों यहाँ पर आपको रिवर्स दिखाई दे रही हैं, rain water flows down in the form of streams and rivers. आप देख रहे हैं यहाँ से बारिश जो बर्फ़ पिघलने के बाद नदियाँ बन रही हैं और यहाँ से नदियाँ देखो कैसे निकल रही है पहाड़ों के बीच में से। तो इस तरह से पानी नदियों के थ्रू ओशियंस में फिर से मिल जाता है। The rain water the rain water also fills up the lakes and ponds. तो रेन water फिर से क्या कर देती हैं? लेक्स और पॉन्ड्स को फिल कर देती हैं। तो a part of the rain water gets absorbed by the ground and seems to disappear in the soil. तो इस तरह से जो रेन water है वह कहाँ पर जाता है? सबसे पहले ग्राउंड पर बारिश आती है तो ग्राउंड पर पानी गिरता है, वहाँ से वह धरती के अंदर चला जाता है। Some of this water is brought back to the air by the process of evaporation and transpiration. जैसा मैंने आपको बताया, कुछ पानी तो ग्राउंड water के में से इवेपोरेट हो जाता है थ्रू ट्रांसपीरेशन। जैसे पौधे पानी को एब्जॉर्ब करेंगे तो वो ट्रांसपीरेशन करेंगे तो कहीं ना कहीं वो पानी कहाँ से एब्जॉर्ब कर रहे हैं? ग्राउंड से। तो इस तरह से कुछ अमाउंट ऑफ water तो water vapour की फॉर्म में उड़ जाता है, लेकिन मैक्सिमम अमाउंट ऑफ water कहीं ना कहीं फिर से नदियों का हिस्सा बन जाते हैं और इस तरह ओशियंस में मिल जाता है। The rest seeps into the ground. Most of this water become available to us as ground water. जो धरती के नीचे पानी होता है उसे हम ग्राउंड water कहते हैं। Open wells are fed by the ground water. Ground water is a source for many lakes as well. तो यही ग्राउंड water है जिसकी, जिससे काफ़ी जगह हमें लेक्स देखने को मिलती है। क्या होता है कि ग्राउंड में जो ये वो water लेयर है, तो यहाँ पर कोई मान लो कि यहाँ पर कोई स्पेस है, तो ये ग्राउंड water रिस रिस कर यहाँ पर एक झील की शक, शक्ल ले लेगा और इस तरह से हम कह सकते हैं कि ग्राउंड water से ही जो पानी रिस कर आया है एक जगह इकट्ठा हो गया है तो वो किसमें परिवर्तित हो गया है? झील में।
It is also this ground water which is drawn by hand pump और ट्यूबवेल। अब आप देखो जैसे ये ग्राउंड है और ये नीचे water अवेलेबल है, यहाँ पर एक कुआँ लगा देते हैं जिसका कनेक्शन ग्राउंड water से या फिर हैंड पंप लगा देते हैं जिसका कनेक्शन किससे करते हैं, ग्राउंड water से। तो इस तरह से ग्राउंड water से हम पानी भी निकाल लेते हैं। The loss in the level of ground water due to over use is worrisome. Worrisome होता है चिंता में। अब हर घर में समरसेबल या हैंडपम्प होते हैं या ट्यूबवेल होते हैं हर खेत में, तो उससे पानी का लेवल घटता जा रहा है, यह चिंता का विषय है। Paheli wants to share a concern with you in those areas where the land has little or no vegetation. तो पहेली आपसे एक और चिंता का विषय शेयर कर रही है कि ऐसे भी लैंड है जहाँ पर कोई भी वेजिटेशन मतलब कोई भी वनस्पति नहीं है। The rain water flows away quickly. तो क्या होता है उस पर वहाँ खाली लैंड पर पानी जल्दी गति से तेज़ी से बहता है। तो इससे क्या होगा कि जो मिट्टी की ऊपरी परत है जिसमें जिसके अंदर ह्यूमस प्रेजेंट होती है जो बहुत ही पौधों के लिए बहुत ही लाभदायक होती है, वह परत बिल्कुल साफ़ हो जाती है पानी के साथ। इससे क्या होता है मिट्टी बंजर हो जाती है। तो flowing rain water also takes the top layer of the soil away it. There are few areas where most of the land is covered with concrete. तो बहुत से ऐसे लैंड है जहाँ पर हम कहते हैं कि घर बना लिए या पक्के कर लिए तो वहाँ से पानी धरती में नहीं जा पाता। This reduces the seepage of rain water into the ground. तो यह भी एक चिंता का विषय है भी जहाँ पर पक्का होता है वहाँ से पानी नीचे जाने के चांसेस ख़त्म हो जाते हैं, which ultimately affect the availability of ground water. इस तरह से पानी की ग्राउंड water में अगर कहा जाए तो पानी की कमी हो जाती है। तो बच्चों आज के लिए इतना ही। आज आप इस टॉपिक को अच्छे से रीड करें और समझने की कोशिश करें और जो टर्म्स आई हैं आप उन्हें अंडरलाइन करें। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।